नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आप लोग का फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज जो पौधा आप देख रहे हैं, जो ये पौधा आप देख रहे हैं, पत्ती देख रहे हैं और इसके सुंदर सुंदर फूल देख रहे हैं, यह पौधा आपके घर के आसपास ही होता है। आपने इसे गमले में लगा कर रखा होगा या फिर गार्डन में लगा कर रखा होगा और यह पौधा पूरे भारतवर्ष में बहुत ही प्रचलित पौधा है, बहुत ही जाना पहचाना पौधा है। इसे इस पौधे को, इसके फूल को छोटे बच्चे से लेके बड़े लोग इसको जानते हैं, इसको पहचानते हैं। तो दोस्तों, इसके तो आपने फूल देखा होगा, बहुत ही सुंदर सुंदर कई कलर में होते हैं और बहुत ही सुंदर फूल लगते हैं। और सबसे ज़्यादा उगने वाला यह फूल है भारत में। इसका पूजा पाठ और सजावट के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। लेकिन दोस्तों, फूल तो सालों भर नहीं होता है, लेकिन दोस्तों इसके पत्ते आपको सालों भर आसानी से मिल जाता है करीब करीब। और यह इस पौधे का जो पत्ते हैं ना, बहुत ही औषधि गुणों से परिपूर्ण है। इसके पत्ते का आप औषधि गुणों में प्रयोग कर सकते हैं और बहुत सारी बीमारी को अपने से दूर कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज हम इसी पौधे के औषधि गुणों के बारे में जानेंगे। गेंदा के पत्ती के फ़ायदे, फूल के फ़ायदे, ऐसे तो उस पूरे पंचांग का इसका फ़ायदा होता है, आयुर्वेद में बताया गया है। लेकिन दोस्तों, आज हम कुछ इसके औषधि गुणों से आपको परिचय कराएँगे। तो आपको इसके बारे में ज़्यादा पहचान कराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यह पौधा हर कोई जानता है, हर कोई जानता है, क्योंकि यह पूरे भारतवर्ष में हर किसी के घर में, हर किसी के आँगन में और गार्डन में यह आसानी से मिल जाता है। चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं, इसके औषधि गुणों के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों, इसका प्रयोग करके बहुत सारी बीमारी को आप दूर कर सकते हैं। जैसे पथरी हो गया है किसी को, उसको यह सही करता है। बवासीर की समस्या है, चाहे खूनी हो या बादी, उसको यह सही करता है। दोस्तों, दांतों की समस्या हो, जैसे दांतों में सड़न हो गया हो, कीड़े लग गए हो, दांत सड़ रहा हो या मसूड़े से खून आ रहा हो या किसी भी प्रकार की समस्या हो, उसको यह सही करता है। दोस्तों, आज के समय में हर कोई चाय पीने की आदी हो गया है। चाय पीने से जानते ही दोस्तों, यह बहुत ही नुकसानदायक होता है हमारे दांतों के लिए, हमारे शरीर के लिए, जिसके कारण दांतों पे एक परत जम जाता है, जिसके कारण दांत पीले हो जाते हैं। तो बच्चे में अक्सर देखे होंगे टॉफ़ी खाने का आदत है, जिसकी वजह से उसके दांत में सड़न पैदा हो जाता है। बड़े लोग हो तो वो गलत खान पान के वजह से, जैसे गुटखा, बीड़ी, शराब, तंबाकू खाने से दांत सड़ने लगते हैं, पीले पड़ जाते हैं, कुछ दिन में टूटने लगते हैं। तो दोस्तों, उन सब के लिए यह औषधि आप प्रयोग करके अपने दांतों को मजबूत, तंदुरुस्त और सुंदर बना सकते हैं।
दोस्तों, इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और ध्यान से देखें। दोस्तों, दांत दांतों की समस्या को दूर करने के लिए इसका एक अचूक प्रयोग है। आप इसका प्रयोग करके आसानी से इसको दांतों की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। किसी भी प्रकार के दांत में कीड़े लग गए हो, सड़न हो गया हो या किसी वजह से आपके दांत में प्रॉब्लम है या पायरिया का शिकायत है, मुँह से दुर्गंध आ रहा है, तो उसको भी यह सही कर सकते हैं। दोस्तों, अगर बिच्छू छोटे मोटे कीड़े काट लिए हो ना, तो दोस्तों आप उसके पत्ते को मसल करके उसका रस लगा दें, तुरंत लाभ मिलता है। साथ साथ दोस्तों, अगर सांप काट लिया है तो सांप के लिए आपको राहत तो मिलेगा, लेकिन आपको चिकित्सक के पास जाना पड़ेगा। तो इसलिए छोटे मोटे कीड़े अगर काटे हैं ना दोस्तों, इसके पत्ते से आप उसका विष उतार सकते हैं, विष को निष्क्रिय कर सकते हैं। और अगर सूजन हो गया हो, दर्द हो रहा हो, तो उसको भी यह सही करता है। दोस्तों, अगर किसी को बवासीर हो गया है, जैसे कि खूनी बवासीर में खून आने की समस्या आता है, भयंकर दर्द होता है, या बादी हो, किसी भी प्रकार का बवासीर अगर है, बहुत ही कष्टदायक होता है और बहुत ही वह शरीर को कमज़ोर कर देता है। तो दोस्तों, ऐसे में क्या करें, इसके पत्ते का रस निकालें और कम से कम एक चौथाई कप निकालें और इसके बाद उसमें क्या करें, दो काली मिर्च मिक्स कर दें और उसका सेवन करें। दोस्तों, आपको बवासीर चाहे खूनी हो या बादी, बहुत बढ़िया काम करता है, बहुत ही अच्छा आपका राहत मिलेगा। तो दोस्तों, बवासीर के लिए बहुत बेहतरीन औषधि है। इसके अलावा दोस्तों, जैसे पथरी की समस्या हो जाता है, जैसे कि किडनी में पथरी हो जाता होता है, गुर्दा में पथरी हो जाता है, पथरी को दूर करने के लिए, पथरी को बाहर निकालने के लिए इसका प्रयोग आप कर सकते हैं। बहुत बेहतरीन है, बिल्कुल नेचुरल है, बहुत ही साधारण सा प्रयोग है दोस्तों। इसके पत्ते का आप काढ़ा बनाएं, एक कप के बराबर काढ़ा बना करके अगर सुबह शाम इसका सेवन करते हैं दोस्तों, पथरी अगर हो गया है तो उसको छोटे-छोटे पहले टुकड़े कर देते हैं, इसके बाद गला करके पेशाब के रास्ते बाहर कर देते हैं। दोस्तों, पथरी के लिए यह रामबाण का काम करता है और यह बहुत आसानी से आपको गेंदा का पेड़ मिल भी जाएगा और आप इसका प्रयोग भी कर सकते हैं। अगर नहीं मिल रहा है तो आप कहीं से भी पेड़ ला करके अपने गमले में लगा लें, या गार्डन एरिया है तो गार्डन में लगा लें, या आँगन में लगा लें, किसी भी जगह लगा लें। सुंदर का सुंदर इसके फूल भी होते हैं, खुशबू भी होते हैं, और साथ साथ आप अपने शरीर की बीमारी को भी दूर कर सकते हैं औषधि के रूप में। जैसे कि मैंने शुरू में ही बताया था, दांतों के लिए बहुत अच्छा होता है। अगर दांतों में भयंकर दर्द हो रहा है, परेशान हो गए हैं, तो दोस्तों बहुत सिंपल सा प्रयोग है। आप इसके पत्ते को लाएं और इसको क्या करें, एक गिलास पानी में इसको उबालें। जब यह पाँच ग्राम के आज दस ग्राम के आसपास इसका पत्ती लें और उसको पानी, एक गिलास पानी में उबालें। जब आधा बच जाए तो दोस्तों उस पानी को आप हल्का गर्म रहे, इसके बाद उससे कुल्ला करें। उससे दोस्तों अगर दांतों में दर्द है तो उसको यह तुरंत सही करता है, और दांत में कीड़े लग गए हैं तो वो भी मारता है और दांत को सुंदर और स्वस्थ बनाता है। या फिर दोस्तों इसका दूसरा प्रयोग है कि आप इसको पीस करके दांत वाले स्थान पे जहां दर्द हो रहा है ना, वहां पे इसको लगा सकते हैं। बहुत अच्छा काम करता है, खास करके दोस्तों दांतों के लिए। अगर दोस्तों कहीं कट गया हो, छिल गया हो या मोच आ गया हो, खास करके कट गया हो धारदार हथियार से, तो आप क्या करें, उसको इस पत्ते को रगड़ करके उस पर दो बूंद टपका दें। दोस्तों बहुत अच्छा, हल्का लगेगा लेकिन बहुत अच्छा काम करता है। तुरंत अगर खून बह रहा है ना उसको रोकता है, अगर मवाद आ रहा है तो उसको यह सही करता है, कीटाणु को मारता है और घाव को जल्दी भरने में सहायक होता है। कंटिन्यू तीन से चार दिन इसका प्रयोग करें, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इसके पत्ते को पीस करके लगा सकते हैं। तो गेंदा का फूल बहुत अच्छा होता है, इमरजेंसी में भी काम आएगा आपको, अगर आपके गार्डन में या गमले में या आंगन में है तो। ऐसे तो दोस्तों गेंदा फूल के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, बहुत सारे फ़ायदे हैं। आपके घर को सुंदर बनाता है, अपने आंगन को सुंदर बनाइए और इसे गमले में लगाइए, गार्डन में लगाइए और इसके साथ साथ दोस्तों आप जड़ी बूटी के रूप में भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों आज हमने बताया आपको गेंदे के पत्ते के कुछ फ़ायदे के बारे में। उम्मीद करता हूं दोस्तों आज की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर देना दोस्तों। फिर मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ, एक नई औषधि के साथ। तब तक के लिए दोस्तों आप लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।